Hello everyone, I am doctor Kaushal और आज फिर मैं आपके साथ जुड़ा हूँ लाइव सेशन में। और आज जो हमने लाइव सेशन का टॉपिक चूज़ किया है वो है करेक्शन ऑफ Small Chin। तो जब हम करेक्शन ऑफ Small Chin के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम जानते हैं कि Small Chin होता क्या है या चिन होती क्या है। तो ये एक ह्यूमन एनाटॉमिक स्कल का रेप्लिका मॉडल है और जो हमारा नीचे का जबड़ा होता है जिसको हम मैंडिबल बोलते हैं, उसका ये जो फ्रंट पोर्शन होता है इसको हम चिन बोलते हैं। तो <clears throat> क्योंकि डेवलपमेंटल एनॉमली और कई कारणों की वजह से, ग्रोथ डिस्टर्बेंसेस की वजह से या ओवरऑल एसिमेट्रिक प्रोफाइल होने की वजह से हमारा क्या होता है कि ये जो चिन होता है कई बार छोटी रह जाती है और फेशियल प्रोफाइल बहुत ही उसकी वजह से कॉम्प्रोमाइज़ लगता है। क्योंकि हम जब फेशियल प्रोफाइल की बात करते हैं तो हमारा जो फेस होता है वो तीन हिस्सों में डिवाइड होता है, upper one third, middle one third और लोअर वन थर्ड। तो वीक चिन होने की वजह से या Small Chin होने की वजह से जो हमारा लोअर फेशियल थर्ड होता है वो बहुत ही वीक लगता है और जो फेशियल बैलेंस होना चाहिए, जो aesthetic पॉइंट ऑफ व्यू से फेशियल बैलेंस होना चाहिए, वो हमें नहीं मिल पाता है। तो ऐसे केसेस में पेशेंट्स जब हमारे पास आते हैं कि for the correction of Small Chin के लिए जब हमारे पास आते हैं पेशेंट्स, तो हम <clears throat> थॉरली उनको क्लिनिकली इवैल्यूएट करते हैं, उनकी प्रॉब्लम जानने की कोशिश करते हैं कि what is the main problem they are having and किस वजह से वो अफेक्टेड हैं and how they are considering to improve it. तो जब हम चिन का ऑप्शंस पेशेंट्स को बताते हैं कि uh, हम चिन को किस तरह से करेक्ट कर सकते हैं, तो हमारे पास दो ऑप्शन है चिन को करेक्ट करने के लिए। पहला तो होता है जो आपकी नेटिव चिन होती है, जो आपके ओरिजिनल बोनी चिन है, हम इसको करेक्ट करते हैं सर्जिकली, जिसमें कि हम चिन को with the help of the surgical saw या surgical मेथड से हम चिन को स्प्लिट करते हैं और इसको हम एडवांस करते हैं। दूसरा ऑप्शन जो हमारे पास होता है, जिन पेशेंट्स को इन इन्वेजिव सर्जरी नहीं uh, करवानी होती या बोन कटिंग नहीं करवानी होती, उन पेशेंट्स के लिए हम चिन इम्प्लांट का ऑप्शन देते हैं। अगेन चिन इम्प्लांट एक फॉरेन बॉडी है जो कि सिलिकॉन का बना होता है, जो कि हम इंट्रा ओरल रूट से, हमारे सेंटर पे हम इंट्रा ओरल रूट प्रेफर करते हैं चिन इम्प्लांट के लिए भी और जीनियोप्लास्टी के लिए भी, और हम इंट्रा ओरल रूट से ही चिन इम्प्लांट और जीनियोप्लास्टी या चिन की सर्जरी करते हैं। लेकिन आ, सबसे ज़रूरी चीज़ जानने के लिए यह है कि सारे कैंडिडेट, सभी लोग या जो आ, लोग Small Chin या रेसेस चिन या छोटे चिन से सफ़र कर रहे हैं, सारे ही लोग जो होते हैं वो आ, या तो जीनियोप्लास्टी या इम्प्लांट के कैंडिडेट नहीं होते। तो प्रॉपर क्लिनिकल इवैल्यूएशन से हमें पता चलता है कि कौन सा पेशेंट किस चीज़ के लिए है और किन केसेस में हम बेस्ट ट्रीटमेंट आउटकम दे सकते हैं, इधर विद जीनियोप्लास्टी और विद चिन इम्प्लांट। जो दूसरी चीज़ हम साथ में इनकॉर्पोरेट करते हैं प्लानिंग के टाइम पे, वो है सीबीसीटी स्कैन या three D scan of the patient, जिससे कि हमें एक बेटर असेसमेंट आइडिया लगता है। और साथ ही साथ कभी हम टू डी सेफेलोमेट्रिक्स के आ, मदद से भी हम पेशेंट्स का एग्जैक्ट एडवांसमेंट का डिस्टेंस हम ले पाते हैं। अब देख, जैसा कि मैंने बताया कि जीनियोप्लास्टी और चिन इम्प्लांट दोनों ही एक दो डिफरेंट प्रोसीजर्स हैं और हमें क्लिनिकल एवोल्यूशन और रेडियोग्राफिक एवोल्यूशन की मदद से हमें पता चलता है कि किस कैंडिडेट में हमें क्या करना है। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें हम दोनों साइमल्टेनियसली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि जिनमें बहुत ही ज़्यादा रिसीडेड चिन हो और क्योंकि जीनियोप्लास्टी का एक लिमिटेशन ये होता है कि हम बहुत ज़्यादा चिन को एडवांस नहीं कर सकते जीनियोप्लास्टी के साथ। Let's say maximum appreciable distance what we can get with genioplasty is around eight M M, but अगर किसी को बहुत ही प्रोमिनेंट और बड़ी चिन चाहिए होती है तो उन केसेस में या तो हम स्लाइडिंग जीनियोप्लास्टी, जिसमें कि हम चिन को दो जगह से कट करते हैं और थोड़ा थोड़ा एडवांस करते हैं, या genioplasty combined with a chin implant हम उन पेशेंट्स को ऑफर कर सकते हैं। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिनका चिन और मैंडिबल बॉडी दोनों ही शॉर्ट होता है। ऐसे केसेस में हम कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट फिर से यूज करते हैं, जिसमें कि हम बायलैटरल सजाइटल स्प्लिट ऑस्टियोटोमी या बीएसएसओ की सर्जरी के साथ जीनियोप्लास्टी चिन एडवांसमेंट सर्जरी को इंक्लूड करते हैं। ये जितनी भी सर्जरी होती है इनका एडवांस एडवांटेज ये होता है कि सारी सर्जरी मुंह के अंदर से होती है और इसमें कोई भी फिजिकल स्कार या एक्सटर्नल फेशियल स्कार नहीं आता। और ये जब इंटरनली ये सर्जरी की जाती है तो जो म्यूकोजल हीलिंग होती है, जो अंदर की टिश्यूज की हीलिंग होती है, बहुत ही अच्छी होती है और कोई भी रेमिनेंट स्कार या एबनॉर्मेलिटी नहीं रहती हीलिंग के बाद। नाउ अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लोग हमसे पूछते हैं कि चिन एडवांसमेंट के बाद वो नई जगह पे कैसे रहती है, तो हम या बीएसएसओ करें या चिन एडवांसमेंट सर्जरी करें, हम जब बोन को मूव करते हैं पुरानी जगह से नई जगह पे, तो हम इस पे क्या करते हैं कि टाइटेनियम के प्लेट्स होते हैं, स्क्रूज एंड प्लेट्स की मदद से हम नई जगह पे चिन को स्टेबलाइज करते हैं, बोन को स्टेबलाइज करते हैं और जैसे ही बोन की हीलिंग होती है बोन अपने नए जगह पे स्टेबल हो जाता है। आ, कुछ लोग हमसे ये भी पूछते हैं कि सर ये जो आपने स्क्रू एंड प्लेट्स लगाए या क्या ये क्या लाइफ लॉन्ग रहेंगे या हम इसे बाद में हटवा भी सकते हैं। तो फॉर दोज केसेस जिसमें कि पेशेंट अगर नहीं निकलवाना चाहते तो ये पूरी तरह से बायोकम्पैटिबल इम्प्लांट्स होते हैं और ये आप लाइफ लॉन्ग बॉडी के अंदर रहने से भी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होता।
लेकिन यदि अगर कोई मरीज़ चाहे कि थोड़े दिनों के बाद, जैसे कि हीलिंग पूरे होने के बाद अगर वो चाहते हैं कि वो इम्प्लांट्स निकल जाएं, तो वो इम्प्लांट हम निकाल भी सकते हैं एक छोटा माइनर प्रोसीजर करके। दूसरा एडवांटेज, हम जब टाइटेनियम प्लेट्स एडवाइस करते हैं पेशेंट को, तो वो इसलिए होता है कि ये M R I compatible implants होता है, जिसमें कि पोस्ट सर्जरी अगर कभी किसी कारणवश एम आर आई करवाने की ज़रूरत पड़े तो उन केसेस में आ, ये एम आर आई को साथ इंटरफेयर नहीं करता। हम जब अपने सेंटर पे चिन इम्प्लांट भी करते हैं, जो सिलिकॉन बेस्ड इम्प्लांट्स भी करते हैं, तो उसमें भी हम चिन इम्प्लांट को अब उसकी जगह पे स्टेबल रखने के लिए स्क्रू के हेल्प से, सेम टाइटेनियम स्क्रू के हेल्प से हम उसको भी फिक्स करते हैं। Now what is the advance advantage of genioplasty over chin implant? तो जीनियोप्लास्टी का जो एक एडवांटेज होता है चिन इम्प्लांट्स में, वो ये होता है कि uh, क्योंकि आपकी ये नेटिव बोन है, कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट नहीं यूज हो रहा है, तो risk of infection is little bit less in compare comparison to chin implants. दूसरी चीज ये होती है कि हम जीनियोप्लास्टी में दोनों एडवांसमेंट के साथ इलोंगेशन, मतलब कि अगर किसी को फेशियल थर्ड की थोड़ी सी हाइट भी जिन पेशेंट्स में लंबी करनी है और जिसमें एडवांसमेंट भी करना है, आगे की तरफ भी चिन लेके जाना है, नीचे की तरफ भी चिन लेके जाना है, हम दोनों कुछ कर सकते हैं। साथ ही साथ हम इसमें रिडक्शन भी कर सकते हैं। यदि हमें चिन है तो छोटी लेकिन फेशियल हाइट काफ़ी लंबी है लोअर थर्ड की, तो उन केसेस में हम क्या कर सकते हैं कि चिन को एडवांस करने के साथ थोड़ा ऊपर की तरफ रिड्यूस भी कर सकते हैं, जिससे हमारा फेशियल हाइट प्रोपोर्शन हम दोबारा रिगेन कर सके। Uh, दूसरा जो चिन इम्प्लांट्स में जब हम करते हैं तो चिन इम्प्लांट्स में it gives more of a forward projection, वो आगे की तरफ हमें प्रोजेक्शन अच्छी देता है। uh, कुछ हद तक वो भी हमें लोअर एक्सटेंशन, जो हमारा हाइट इंक्रीज है, कुछ हद तक वो आ सकती है चिन इम्प्लांट्स के साथ, but it is always better in genioplasty. अगर हम खान पान की बात करें सर्जरी के बाद, तो जीनियोप्लास्टी या चिन इम्प्लांट्स में जो चीज़ कंसिडर करने की है वो ये है कि आ, हम पेशेंट्स को semi solid liquid diet first ten to fourteen days के लिए बोलते हैं, आ, क्योंकि आ, जब हम इंट्राओरली सर्जरी करते हैं, क्योंकि मसल के थ्रू हम जाके चिन इम्प्लांट या जीनियोप्लास्टी करते हैं, तो एक प्रॉपर हीलिंग फेज देते हैं ताकि हमारा कोई भी टिश्यू वहाँ पे मोबाइल मोबाइल ना हो, सूचर लाइन डेहिसेंस ना हो या कोई भी सूचर में गैप क्रिएट ना हो। साथ ही साथ जब हम सेमी सॉलिड और लिक्विड डाइट पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं तो ओरल हाइजीन मेंटेन करना बहुत ही सूटेबल हो जाता है पेशेंट्स के लिए और एक अच्छा ओरल हाइजीन पेशेंट मेंटेन कर पाते हैं। जनरली हम 10 से 14 दिनों के बीच में इंट्राओरल सूचर्स रिमूव करना पसंद करते हैं, ऑल्दो हम सर्जरी के बाद जो है रिजॉर्बेबल सूचर यूज करते हैं जो कि खुद से गलने वाले होते हैं।
ओरल हाइजीन अच्छी मेंटेन करने को एडवाइस करते हैं। Gradually after three weeks patient अपने नॉर्मल डाइट एंड रूटीन को फॉलो करना शुरू करते हैं। uh, हम पेशेंट्स को बोलते हैं कि post surgery at least four to six week किसी भी स्ट्रेनुअस फिजिकल एक्टिविटी से वो बचे, क्योंकि uh, जब हम कोई भी फिजिकल एक्टिविटी जैसे रनिंग, जॉगिंग या वेट लिफ्टिंग करते हैं तो अगेन uh, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन हमारे फेशियल मैस्कुलेचर पे आता है and it again compromise the healing और डिलेज द हीलिंग. यदि कोई uh, <clears throat> मरीज़ धूम्रपान, स्मोकिंग या टोबैको यूसेज या किसी uh, इस तरह के पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं तो उन पेशेंट्स में हम सर्जरी से एटलीस्ट फोर वीक्स पहले और सर्जरी के पोस्ट सिक्स टू एट वीक्स हम इनको स्मोकिंग से एब्सटेन करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि अगेन स्मोकिंग जो होता है वो आपके ओरल टिश्यूज़ के साथ हीलिंग को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, इन्फ्लेमेशन को प्रोलॉन्ग करता है और हीलिंग के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करता है। अगर हम डाउन टाइम की बात करें चिन इम्प्लांट सर्जरी या जीनियोप्लास्टी में, तो जनरली सेवन डेज का एब्सोल्यूट डाउन टाइम आप मान सकते हैं जब काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग होता है। पोस्ट सेवन डेज आपकी स्वेलिंग भी कम जाती है और आप अपना नॉर्मल रूटीन फॉलो करना शुरू कर सकते हैं। ब्रशिंग के लिए हम जनरली बेबी ब्रश या सॉफ्ट ब्रिसल्स वाले ब्रश एडवाइस करते हैं इन पेशेंट्स में, ताकि वो अपना ओरल हाइजीन और बेटर तरीके से ध्यान रख सके। जिन केसेस में हम बी एस एस ओ के साथ जीनियोप्लास्टी करते हैं, जिसमें कि पूरी की पूरी जॉ को हम आगे करते हैं, उन केसेस में हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए पेशेंट्स को हम I M F intermaxillary fixation soft elastics के मदद से रखें, जिसमें कि थोड़ी सी माउथ ओपनिंग में रिस्ट्रिक्टिव मूवमेंट होता है, क्योंकि हम इलास्टिक्स लगा के दांतों के ऊपर उसको स्टेबल रखने की कोशिश करते हैं नए दिन, जब तक कि नई जगह पे, जब तक कि हीलिंग नहीं हो जाती। और ये बहुत ही वर्सेटाइल प्रोसीजर है चिन इम्प्लांट या जीनियोप्लास्टी, खास करके वैसे पेशेंट्स के लिए जो कि एक मॉडलिंग या फैशन रिलेटेड करियर परस्यू करते हैं और उनको काफ़ी स्ट्रॉन्ग फेशियल प्रोफाइल चाहिए होता है, या उनको ऐसा लगता है कि उनका चिन वीक है and it interferes with their facial aesthetics and facial profile, तो उन लोगों के लिए जीनियोप्लास्टी या chin implant is an option to go for. और जो कॉन्जेनाइटल केसेस होते हैं, डेवलपमेंटल केसेस होते हैं, जिनमें कि चिन की ग्रोथ एबनॉर्मल होती है या मैंडिबल की ग्रोथ, नीचे के जबड़े की ग्रोथ एबनॉर्मल होती है, या वैसे पेशेंट्स जिसमें कि पोस्ट ट्रोमैटिक डिफॉर्मिटी की वजह से चिन में प्रॉब्लम होता है। जीनियोप्लास्टी का जो एक और एडवांटेज होता है वो ये होता है कि not only in the anterior posterior plane, ना ही आगे पीछे के साथ ऊपर नीचे, साथ ही साथ हम दाएं बाएं, जो कि हमारा सजाइटल प्लेन होता है उसमें भी हम चिन को की एसिमेट्री को करेक्ट कर सकते हैं चिन एडवांसमेंट में। तो ये ओवरऑल बहुत ही, जैसा मैंने बताया, बहुत ही वर्सेटाइल प्रोसीजर है। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे देखेंगे तो हमने जीनियोप्लास्टी और चिन इम्प्लांट्स के ऊपर और भी वीडियोस बनाए हैं जो कि आपको इन डेप्थ रिलेटिव इंफॉर्मेशन देती है जीनियोप्लास्टी और चिन इम्प्लांट रिलेटेड। तो ये इतना वर्सेटाइल प्रोसीजर है कि हमें इट बहुत ही अच्छे तरीके से मल्टी डायमेंशनल करेक्शन का ऑप्शन मिलता है उन पेशेंट्स में जिन्हें इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो thank you guys joining for this live session. I hope I am able to give you some information regarding small chin correction and uh, how do we proceed for the correction of small chin and what are the options available for the correction of small chin. यदि आपको लगता है या आपके किसी नोन में या कोई uh, ऐसे लोग आपकी जानकारी में जिनको uh, इस वीडियो से मदद मिल सकती है तो प्लीज़ आप उन्हें ये वीडियो के बारे में बताएं। और साथ ही साथ यदि आपके कोई सवाल हो या uh, कोई डाउट हो इन सर्जरी से रिलेटेड तो प्लीज़ आप हमसे हमारे व्हाट्सएप नंबर जो कि हमारे पेज पे दिया हुआ है, आप उस पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या हमारे ईमेल आईडी के थ्रू आप अपने क्वेश्चंस हमें भेज सकते हैं या डायरेक्टली इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट कर सकते हैं रिगार्डिंग these procedures. हमें बहुत ही खुशी मिलती है जब आप हमसे सवाल पूछते हैं और हम आपके डाउट क्लियर करते हैं। जैसे कि यदि कोई person has been through genioplasty, एक बार वो करवा चुके हैं और uh, उनको दोबारा से जीनियोप्लास्टी करवाने का मन है या उनको अभी भी लगता है कि उनका वीक चिन है, तो उन केसेस में भी we can combine different procedures to help with the chin correction और हम उनको भी बेटर पर्सपेक्टिव दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप अपने सवाल हमसे पूछा करें और please follow our YouTube channel, we follow us on Instagram and Facebook so that हम आप पे आप तक बेटर इंफॉर्मेशन दे सकें chin implants and associated facial surgeries के बारे में। Thank you guys, thank you for joining this live session. Have a good day.